Hello guys, welcome back to another vlog. तो दोस्तों स्वागत है आपका नए व्लॉग में। तो दोस्तों मैंने पहले वीडियो बनाया था अहमदाबाद से Rajkot आने के लिए, जो व्लॉग बनाया है वो अगर आपने नहीं देखा तो आप नीचे जाके डिस्क्रिप्शन से लिंक ओपन करके देख सकते हैं। तो अभी मैं Rajkot से आया हूँ Sardhar, जो कि तकरीबन Rajkot से तीस किलोमीटर की दूरी पे है। और यहाँ पे जो जगह है देखने की वो मैं आपको घुमाने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अभी आपको लेके आया हूँ, ये है min sarovar, आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे आए तो यहाँ पे ज़रूर आए। फ़िलहाल तो यहाँ पे पानी अभी कम हो गया है, लेकिन अगर आप बारिश के मौसम में आएंगे तो यहाँ पे आपको पानी बहुत देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बोटिंग वगैरह भी होता है, तो आप उसको भी मज़ा ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो जगह है घूमने के लिए वो मैं आपको बताऊँगा अभी। तो चलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहना ताकि आपको पूरे वीडियो की डिटेल्स मिलती रहे। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइस आप मेरे पीछे ये देख सकते हैं Darbargagh, जो कि Sardhar में भी स्थित है। तो आप यहाँ पे भी घूमने के लिए आ सकते हैं। अगर ये ओपन होगा तो मैं अंदर से दिखाने का ट्राई करूँगा कि किस तरह से अंदर से Darbargagh. तो अभी मैं फ़िलहाल तो आपको बाहर से दिखाता हूँ किस तरह से ये Darbargagh और ये meen sarovar के पास में ही है, तो आप ज़रूर यहाँ पे विज़िट करें। तो आप देख सकते हैं यह है Darbargagh. तो अभी दोस्तों मैं Darbargagh की तरफ जा रहा हूँ। ये रास्ता है meen sarovar से उस तरफ जाने का रास्ता, और इसका जो मेन गेट है वो आगे की तरफ है। तो मैं अभी आगे के पार्ट में आपको लेके जाऊंगा। इसके पहले आप देख सकते हैं,
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेपवेल की तरह यहाँ पे पानी को इकट्ठा करने के लिए जगह बनाई गई है। आप देखिए यहाँ पे इस तरह से। सो गाइस आप देख सकते हैं बैक साइड से इस तरह से आपको व्यू देखने को मिलेगा। तो अभी मैं आपको अंदर की तरफ लेकर चलता हूँ और अंदर से दिखाता हूँ किस तरह से है फ्रंट साइड से Darbargagh. तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मैं जब मैं पहली बार आया था, इससे पहले मैं जब मैं आया था तब मैंने जो फ़ोटो शूट किया था और उस टाइम जो meen sarovar का व्यू था वो भी मैं वीडियो के लास्ट में दिखाने वाला हूँ। तो आप वो भी देख सकते देख सकते हो उस उस टाइम किस तरह से था meen sarovar. तो अभी मैं आ गया हूँ फ्रंट साइड Darbargagh के। तो आप देख सकते हैं इसका व्यू कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ से ट्रैवल कर रहे हैं Rajkot से Sardhar आने के लिए तो आप यहाँ पे ज़रूर विजिट करें। इसके अलावा जो ट्रैवलिंग के लिए जो बेस्ट टेम्पल है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी मैं आपको जहाँ पे ले जाने वाला हूँ वो जगह का नाम है swaminarayan Temple. तो मैं आपको वहाँ पे भी लेके जाने वाला हूँ। इसके पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी तो फ़िलहाल ये Darbargagh बंद है क्योंकि इसका रिनोवेशन हो रहा है। तो नेक्स्ट टाइम हम जब भी आएंगे तो अंदर से इसका वीडियो ज़रूर शूट करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो काम किया है बहुत ही खूबसूरत है, ये देखिए।
अभी यहाँ पे Darbargagh और गार्डन का रिनोवेशन हो रहा है, तो फ़िलहाल तो वो चीज़ अभी बंद है दोनों। तो मैंने आपको दिखाया Darbargagh का बाहर से व्यू। तो अभी मैं आपको लेके चलता हूँ swaminarayan Mandir की तरफ। तो चलिए दोस्तों उस तरफ चलते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं ये है Sardhar का बस स्टॉप और ये रास्ता है Rajkot भावनगर हाईवे। तो अभी मैं आपको swaminarayan Mandir लेके चलता हूँ।
सो गाइज़ आप देख सकते हैं ये है swaminarayan Temple Sardhar का। तो आप यहाँ पे भी आ सकते हैं। अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आपको रहने के लिए भी यहाँ पे जगह मिल जाएगी। तो आप देखिए इस तरह से इसका व्यू है और सामने की तरफ गेट है और अंदर से इसका व्यू कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे एलिफेंट की कृति भी देखने को मिलेगी और बहुत सारी जगहों पे आपको बहुत ही अच्छा काम किया गया हुआ देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे जो काम किया है बहुत ही खूबसूरत है। तो आप देख सकते हैं ये वाला एक टेम्पल है और सामने की तरफ रहने के लिए जगह भी है और इस तरह से इसका व्यू है। और आप देखिए टेम्पल के अंदर से आपको इस तरह से देखने को मिलेगा और ये रास्ता टेम्पल के पीछे की तरफ चलता जाता है और यहाँ सामने की तरफ है खाने के लिए जगह और ये गेट है इसका। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम किया है। और जब मैंने ये विज़िट किया टेम्पल तो सच में मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो आप भी यहाँ पे आए तो ज़रूर इसकी विज़िट करें। आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे काम किया गया है।
तो अभी दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ Sardhar के एक दरगाह पे। तो मैं आपको वहाँ पे विज़िट कराऊँगा। तो उस दरगाह का नाम है Aashabapir. तो चलिए दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है Aashabapir दरगाह, जो Sardhar से गोंडल जाने का रास्ता है वहाँ पे स्थित है। और उससे आगे जाएंगे तो हमको कुछ इस तरह से व्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे विंड मिल भी आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि आपको यहाँ पे बहुत सारी पवन चक्की देखने को मिलेगी। तो मैं आपको इसके नज़दीक लेकर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ नज़दीक से इसका व्यू किस तरह से है। तो गाइज़ अभी हम पहुँचने वाले हैं नज़दीक। आप देख सकते हैं मेरे सामने ये एक पवन चक्की है अभी तो, लेकिन हम जैसे जैसे करीब जा रहे हैं आप देख सकते हैं ये एक और देखने को मिली हमको। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो अभी मैं पहुंचने वाला हूं इसके पास में। आप देख सकते हैं इसका व्यू किस तरह से है।
तो आप सामने की तरफ देखेंगे तो आपको बहुत सारी यहाँ पे पवन चक्की देखने को मिलेगी। और ये रास्ता है Sardhar से गोंडल तरफ जाने का रास्ता। तो मैं अभी जहाँ पे हूँ वहाँ से आपको इस तरह से व्यू दिखेगा। और मैं एग्जिट पवन चक्की के पास में ही खड़ा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ उसके नीचे से उसका व्यू किस तरह से दिखता है। तो आपको इस तरह से इसका व्यू देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए व्लॉग में नई लोकेशन पे। तब तक हमारे चैनल पे ज़रूर बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब करें।